एक जंगल में एक चालाक लोमडी रहती थी। उसे दूसरे जानवरों को मूर्ख बनाने में बड़ा आनंद प्राप्त होता था। वो आये दिन कोई न कोई युकती सोचती और किसी न किसी जानवर को उसमें फसा कर मजे लिया करती थी। जंगल के सारे जानवर उसका स्वभ पर पड़ी तो वो सोचने लगी जंगल के दूसरे जानवर तो मुझसे कन्नी कातने लगे हैं। ये सारस जंगल में नया आया प्रतीत होता है। क्यों न इसे मूर्ख बना कर मजे लूँ। वो सारस के पास गई और बोली। मित्र इस जंगल में नए आये मालूम पड़ते ह तुम्हारा स्वागत है। सही पहचाना मित्र, मुझे यहां आये अभी कुछी दिन हुए है। मैं यहां किसी से परिचित भी नहीं हूँ। तुमने मेरा स्वागत किया, इसलिए तुम्हारा धन्यवाद। सारस ने उत्तर दिया। लोमडी ने सारस के समक्ष मित्रता का प पामंत्रित कर गया। नियत दिन को उपहार लेकर सारस लोमडी के घर पहुचा। लोमडी उसका स्वागत करते हुए बोली आओ मित्र, आज मैंने तुम्हारे लिए स्वादिष्ट खीर तैयार की है। कीर तो बहुत स्वादिष्ट है मित्र, लेकिन तुम खा क्यूं नहीं रहे हो। सारस सकोचवश बस इतना ही कह पाया। नियत दिन को लोमडी बिना कोई उफार लिये ही सारस के घर पहुच गई। सारस के उसे अंदर बुलाया और बोला नित्र, मैंने भी भोज में खीर बनाया है। आशा है तुम्हीं उसका स्वाद पसंद आएगा। खीर सुनकर लोमडी के मुँँ में पानी आ गया और वो खीर परोसने की प्रतीक्षा करने लगी। कुछ देर में सारस ने सुराही में खीर भर कर परोस दी। सुराही में खीर देखकर लोमडी का मुँँ उतर गया। उसके लिए सुराही से खीर खा पाना असंभव था। वो चुपचाप सारस का मुँँ देखने लगी जो अपनी लंबी चोंट से जटपट सुराही में र लालिया है वो खिसियाते हुए बोली नहीं मित्र वो क्या है कि आज मेरे पेच में दर्द है और वहां से भाग खड़ी हुई